करन जोहर ने अनौंस की सिधात मिलोत्रा की पहली aerial action drama योद्धा रिलीस किया first look teaser करन जोहर ने finally सिधात मिलोत्रा के साथ अपनी नई action film योद्धा अनौंस कर दी है कैप्टन विक्रम बत्रा की बायोपिक फिल्म शेर्शा की अपार सफलता के बाद करन जोहर एक बार फिर सिधात मलोत्रा के साथ आक्शन फिल्म करने जा रही है सागर आमरे और पुषकर ओजाद्वारा निर्देशित योध्धा 11 नवेंबर 2022 को सिनिमा घरों में रिलीस होगी सिधात मलोत्रा की योध्धा एक एरियल आक्शन ड्रामा है मेकर्स ने सिधात की नई आक्शन फिल्म की घोशना करते हुए फिल्म का फिर्स लुक भी शेर कर दिया है जिसमें सिधात आक्शन मोड में नजर आ रही है जहां सिधार्थ फिल्म में लीड रोल में नजर आएंगे वही अन्न स्टार कास्ट की घोशना भी जल्द कर दी जाएगी कहा जा रहा है कि सिधार्थ को इस फिल्म की स्क्रिप्ट इतनी अच्छी लगी कि उन्होंने तुरंट इसके लिए हां कर दिया इस फिल्म में सिधार्थ का अंदेखा आक्शन अफ़तार देखने को मिलेगा सिधार्थ ने अपने आक्शन किरदार के लिए तयारिया पहले से ही शुरू कर दी है खबरों की माने तो योद्धा में सिधार्थ के साथ दिशा पाटनी और राशी खना लीड रोल में नजर आएंगी हाला कि अभी तक इसका ओफीशल अनाउंस्वेंट नहीं हुआ है बता दे कि ये वही फिल्म है जिसका नाम पहले योद्धा था और इसे शाहिद कपूर और दिशा पाटनी के साथ बना जाना था लेकिन शाहिद कपूर को इस फिल्म को छोड़ देने के बाद ये फिल्म ठंडे बस्ते में चली गई थी इसके बाद करण जोहर ने इसे सिधात के साथ बनाने का फैसला किया हुआ है